Great morning class. I hope you all are fine. Today we are going to understand chapter number 2 using Excel as a database and our topic of discussion will be data validation. Data validation means imposing some restrictions on the cells and restricting certain data values. इसका मतलब क्या है कि हम जो सेल्स होते हैं एक वर्कशीट के अंदर उनको रिस्ट्रिक्ट कर देंगे कुछ पर्टिकुलर वैल्यूज़ के लिए, यानी हम उसमें कुछ सेट ऑफ वैल्यूज़ को तो वैलिड मानेंगे और अलाउ कर देंगे और रिमेनिंग वैल्यूज़ को हम क्या मानेंगे, इनवैलिड, और उनको हम अलाउ नहीं करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपने अपनी वर्कशीट के अंदर एक फील्ड बनाई रोल नंबर। अब हम सबको पता है कि जो रोल नंबर है उसमें नंबर्स आने चाहिए। मान लो अगर हम उसमें गलती से अल्फ़ाबेट टाइप कर देते हैं तो उस टाइम हमें पता नहीं चलता, लेकिन अगर हम उसके अंदर एक ऐसी रिस्ट्रिक्शन का प्रोसेस लगा दें कि अगर मैं गलती से रोल नंबर की जगह उसमें अल्फ़ाबेट डाल दूं तो मेरे पास एक एरर मैसेज आ जाए, ऐसा एक फीचर होता है इन एक्सेल जिसको हम क्या बोलते हैं, डेटा validation. तो आज हम इसी चीज़ के बारे में पढ़ेंगे कि कैसे हम एक सेल की वैल्यू को रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं and I hope you will understand this topic. Using data validation. Data validation is used to restrict the type of data or value that users enter a cell. यानी डेटा validation क्या होता है कि आप किस टाइप का डेटा डालते हो। अगर आप किसी फील्ड में सही डेटा डालोगे तो तो वो उसको वैलिड मान लेगा और एक्सेप्ट कर लेगा, लेकिन अगर आपने किसी फील्ड में गलत डेटा डाला तो वो उसको क्या कर देगा, रिस्ट्रिक्ट कर देगा, क्योंकि वो आपका इनवैलिड होगा। इसका एक एग्जाम्पल समझते हैं बेटा। जैसे मान लो आपने क्या किया, हमने एक शीट बनाई, उसके अंदर हमने क्या किया, फील्ड नेम लिखे, नेम, रोल नंबर, क्लास। अब आपने क्या किया, नेम में तो लिख दिया one two three, roll number में लिख दिया ए बी सी। अब ये तो गलत है ना, ये हमने मान लो गलती से कर दिया, मैं जल्दी जल्दी टाइपिंग कर रही थी, नेम में मैंने ये लिख दिया, रोल नंबर में ये लिख दिया, देखा जाए तो ये गलत है, ठीक है। अगर हम कोई और वो सिक्योरिटी वगैरह ना लगाएं और हम एंटर प्रेस कर दें तो ये चल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर हमने डेटा validation को ऑन कर रखा है तो वो क्या करेगा, वो हमें ऐसा डेटा, डेटा एंटर ही नहीं करने देगा, क्योंकि वो पहले चेक करेगा कि नेम फील्ड में क्या जा सकता है। भाई नेम तो आपके अल्फ़ाबेट टाइप के होते हैं, तो वो देखेगा भाई नेम तो अल्फ़ाबेट्स होते हैं, लेकिन हमने क्या डाल रखा है, यहाँ नंबर डाल रखा है। फिर वो यहाँ पे भी चेक करेगा, अरे यहाँ पे तो अल्फ़ाबेट्स हैं, लेकिन रोल नंबर किस टाइप का होता है, वो तो नंबर टाइप का होता है। तो अगेन वो आपको ऐसा डेटा नहीं डालने देगा अगर आपने डेटा validation को क्या कर रखा है, ऑन।
ठीक है, तो आज हम जो टॉपिक पढ़ेंगे उसके अंदर हम यही देखेंगे कि कैसे हम रिस्ट्रिक्शंस दे सकते हैं जो वैल्यू हम डलवाना चाहते हैं किसी भी पर्टिकुलर सेल के अंदर। तो फिर से डेफिनेशन पढ़ते हैं of data validation. Data validation is used to restrict the type of data और value that users enter a cell. अब हम बेटा स्टेप्स देखते हैं। अब मान लो एक क्वेश्चन करते हैं, उस क्वेश्चन के अंदर हम क्या चाहते हैं, let us use data validation to restrict the data entry to whole numbers between 0 to 100। हम बोल रहे हैं कि 0 से 100 के बीच में ही नंबर्स आ सकते हैं, अगर उससे ज़्यादा हो या उससे कम हम नंबर डालते हैं यानी नेगेटिव नंबर्स डालते हैं तो वो रिस्ट्रिक्ट हो जाए, यानी वो नंबर हम डाल ही ना पाएँ। तो उसके लिए हम क्या करेंगे बेटा, सबसे पहले select the cell range E five to E thirteen, choose data tab. देखो E five to E thirteen हमने इसलिए चूज किया है क्योंकि हम एज्यूम कर रहे हैं कि हमारा जो डेटा है, जो भी हमने जहाँ पे भी हमने ये रिस्ट्रिक्शन लगानी है वो यहीं पे नंबर्स डलेंगे। हमने ये सेल बता दिए कि इस सेल में हम रिस्ट्रिक्शंस लगाएँगे, आप कोई और रेंज भी ले सकते हो। इसके बाद आपने डेटा टैब को चूज करना है। टैब आपको पता ही है, जैसे आपका होम टैब होता है, इंसर्ट टैब होता है, लेआउट टैब होता है, उसी टाइप से आपका एक और टैब होता है which is data tab. Data tab के अंदर आप जैसे ही जाओगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा, वो होगा data validation. The data validation dialog box appears. जैसे ही आपने इस पर क्लिक किया तो ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। किसका होगा? डेटा validation का। अब इसके अंदर the settings tab is selected by default. तो बाय डिफॉल्ट का मतलब होता है कि जैसे ही आप इस टैब को ओपन करोगे तो ऑटोमेटिकली सेटिंग टैब ओपन हुआ आपको आएगा। ऑटोमेटिकली जो ओपन होता है वो होती है हमारी डिफॉल्ट सेटिंग। अब वो बोलता है in allow drop down list, allow ये है, अलाउ वाली ड्रॉप डाउन लिस्ट में select the whole number option. हम कौन सा ऑप्शन, देखो ये वाला जो एरो होता है ये हमें सेलेक्ट करने के काम आता है। जब हम इस पे क्लिक करते हैं तो एक लंबी सी लिस्ट आती है, तो उस लिस्ट में से हम होल नंबर को चूज करेंगे। हम होल नंबर को चूज क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा मैंने क्वेश्चन में बोला कि मैं सिर्फ चाहती हूँ 0 से 100 वाले ही होल नंबर मैं डाल सकूँ, या मैंने बताया था ना कि मैं होल नंबर्स को चाहती हूँ, तो इसीलिए मैंने अलाउ में होल नंबर को चूज किया। फिर है in data drop down list between option is selected by default. अब देखो मैंने क्या बोला था, 0 एंड 100 के बीच में, बीच का मतलब बिटवीन, तो डेटा टैब में आपको क्या सेलेक्ट करना है, between. In minimum text box type 0 and in maximum text box type 100। तो अब आपको रेंज बतानी पड़ेगी ना कि आप कहाँ से कहाँ तक की चीज़ को एंटर करवाना चाहते हो। तो आप 0 से 100 करवाना चाहते थे, तो इसीलिए मिनिमम के आपने, अ, अंदर आपने चूज किया 0 एंड मैक्सिमम में आपने चूज किया 100।
Click on the input message tab. किस पे क्लिक करना है अब हमें? Input message tab. Input message tab कौन सा है? ये वाला। ये सारी सेटिंग्स मैंने किस टैब में की? सेटिंग्स टैब में। अब मैं चलूंगी इनपुट मैसेज टैब में। बेटा जब इनपुट मैसेज टैब खुलेगा ना तो आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे। उसमें एक तो आपको मिलेगा टाइटल, जैसे यहाँ अलाउ लिखा हुआ है ना तो वहाँ टाइटल लिखा होगा, और दूसरे के अंदर लिखा होगा इनपुट मैसेज, कुछ इस टाइप से। जब आप इनपुट मैसेज पे क्लिक करोगे तो एक और डायलॉग बॉक्स ओपन होगा जिसके अंदर एक जगह तो आपको लिखा होगा टाइटल और दूसरी जगह आपका लिखा होगा इनपुट मैसेज। ठीक है, इनपुट मैसेज। अब आप टाइटल में क्या करना चाहते हो? देखो करना क्या चाहते हो आप, validation करना चाहते हो ना। हम क्या करना चाहते हैं? validation. तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? validation. हमने टाइटल क्या दे दिया कि भाई हम validation कर रहे हैं। और मैसेज के अंदर हम क्या दिखाना चाहेंगे? Enter value between zero and hundred. यही तो हम बताना चाहेंगे ना उस यूजर को कि तुम एंटर कर भी रहे हो वैल्यू तो किसके बीच में करो? Enter value between zero to hundred. ठीक है, उसके बाद बेटा क्या होगा, हम थर्ड टैब पे जाएंगे जो है error alert tab. Error alert tab में जाके हम क्या टाइप कर देंगे? Input is wrong in, in error message box. जब आप एरर अलर्ट टैब पे जाओगे तो आपके पास आएगा ऐसा एक और बॉक्स जिसके अंदर ऐसे लिखा होगा एरर मैसेज। अब आपको मैसेज में लिखना होगा कि जो आप शो करना चाहते हो अगर यूजर गलती करे, तो आप यहाँ लिख दो input is wrong, input is wrong आपने लिख दिया। और उसके बाद आपने क्या करना है, ओके पे क्लिक कर देना है। If you try to enter data beyond the specified limit in the selected range, an error message will be displayed. Click on retry to enter another value in cell. अब हम ये देखते हैं बेटा ये काम कैसे करेगा। ये तो हमने स्टेप्स तो कर दिए सारे, हमने यहाँ पे भी सेटिंग्स में सेटिंग कर दी कि मुझे होल नंबर चाहिए जीरो से हंड्रेड के बीच में। फिर मैंने सेटिंग की कि मैसेज क्या आए, enter value between zero to hundred, और अगर वो गलत इनपुट देता है तो आ जाए इनपुट is wrong. अब मान लो ये वर्क कैसे करेगा, आपने एक वर्कशीट बनाई, ठीक है, मान लो हमने जो रोल नंबर है ये रखने थे जीरो से हंड्रेड, हम ये एज्यूम कर लेते हैं कि जो हमने फील्ड स्टार्टिंग में सेलेक्ट की थी ई फाइव से ई फिफ्टीन तक, उसके अंदर क्या है, रोल नंबर है। तो आपने क्या किया, रोल नंबर में अब आपने डाल दिया। सबसे पहले जब आप इस सेल को अब सेलेक्ट करोगे ना, मान लो ये ई फाइव वाला सेल है, सबसे पहले जब आप इसको सेलेक्ट करोगे तो आपको सबसे पहले ना एक मैसेज पॉपअप होगा, उसमें बोलेगा enter value between zero to hundred. जो आपने पहले यहाँ एक ये दिखाया था ना इनपुट मैसेज, ये जो आपने मैसेज लिखा था, ये का ये मैसेज पॉपअप होगा जब आप उस वाले सेल पे क्लिक करोगे जिस पे आपने validation लगाया था। उसने आपको मैसेज शो कर दिया। अगर आपने ज़ीरो से हंड्रेड के बीच में वैल्यू डाली से फिफ्टी, फिर तो ठीक है, अब आप नेक्स्ट पे जा सकते हो। मान लो आपने डाल दी वन फिफ्टी, तो 150 डाल के आप अगर एंटर करोगे तो वो वैल्यू को एक्सेप्ट नहीं करेगा, वो आगे किसी और सेल पे नहीं जाएगा। वो क्या कर देगा, 150 आपने टाइप तो किया होगा पर अब एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा आपके आगे और उसमें लिखा होगा इनपुट इज रॉन्ग। उसमें क्या लिखा होगा, इनपुट इज रॉन्ग, ये लिखा हुआ था ना error message, input is wrong, तो यही वाला आपको क्या दिखेगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो चीज होती है आपकी डेटा validation होती है। अब हमने वैलिडेट कैसे किया, देखो पहले उसने बता दिया कि तुम ये चीज डालो क्योंकि हमने इनपुट मैसेज में डाला था। अगर यूजर ने ठीक वैल्यू डाली तो तो आगे चलो ठीक है, लेकिन अगर गलत वैल्यू डाली तो वो उसको एक्सेप्ट ही नहीं करता। वो क्या कह देता है, एक डायलॉग बॉक्स ओपन कर देता है, यहाँ तो आप दूसरी वैल्यू डालो, नहीं तो अगर जब तक आप इस वैल्यू को चेंज नहीं करोगे आप आगे वर्क कर ही नहीं सकते in your Excel. I hope you understood this concept.